सब्सक्राइब करें लिए एक पैन और इसमें हम आइड कर रहे हैं तो टेबल स्वून ओइल चुपी मैं आइड कर लिया है आप में डानूंगे जीड़ा इसमें अभी आप सोच रहेंगी कि मैं इसमें आइड करूंगी डायरेक्ट अपना आलू पर्मल सभी तो बनता है यह फास्ट यह देखिए और हम आइड करेंगे अपना आलू पर्मल यह देखिए अब इसमें आइड कर दिया है जारेक्ट पर्माइड को हम पोटल भी बोल पहेंगे विदेशने अलू पर्मल यह देखिए इसमें अपने यह देखिए इसमें आइड कर देंगे तोड़ी हल्पी जीड़ा पौदा और नायोच का पौदा और तो तेखिए आप तक तक पर यह निक्स करिए बसर नगाईए सुमसे दस मिर्मारा की सब्जी बेड़ी इस तो ग्यों इत्राइट है इस पकुछ इसमें एड कर लिये हैं रेड चिली, क्यूमिन, स्वीरा, एंड धनिया पौडर लिए अधनिया इसको बाख हमें निक्स करना है जाले एक बड़िया सुस्चवब्रा जाना है इसके बाख इसमें हम दो से तीन चमच पाने एड़ करेंगे दो पिर अधन और पिर हम इसके लगाएंगे दर्फंच अधन जैसे दस मिर्मार्पांच से साथ में जिसको छोड़े बीच बीच में इसको चरफे भी करते रहेंगे तक यह हमारा सब्जी जलना जाए और यह मैं बनाई हूँ सारह रिख्वाइन ओयल में आप इसमें गी भी आइड कर सकते हो और ऐसी रेसिपी में तब बनाती हूँ जब मेरे फसको किंग के लिए बहुत ही कम टाइम होता है खा आप बढ़ी आसा में बन जाता है उसके सथ अपनों एसे पापड़ा एड कर लीजे अचार ले लीजे मरी आसी थाली आपके रेडी हो जाती है अब बहुत ही कम टाइम है जब कोगिंग के लिए टाइम ही होता है आप व्रेसिपी केसे बनाओगे तब ऐसे सोचोगे ना कि स पैसी भी हो मजएदार भी हो और मुद्री आपके ठाली आपके सवाद का भी घ्यान रखे तो यह न यह मज़दार रेसिपी द्यान, जाल एको पिए यहरे लाइका ट्रेसिपी, एक्टियु और इसी चप्ट बन इस चानल में है और आप इसको देखे यह और अअचार आप शीचनद हो यह बनाईएगा भी उन पास मुम्यों के लिए बाश टाइम नहीं है और उन मुम्यों के लिए भी जिनके पर सारा दिन कुकिंग करके टाइम निकाल देती एंट इससे आपके लिए भी थोड़ा सा अपना मीट टाइम निकल जाएगा देखें इस यामी, जैंटिंग, अब इसको हम डखन लगा देंगे बस तू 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 त्री टेबल सुन पानी आइड करेंगे इता कि हमारा मसाला जले ला और बस इसको कवर्ड कर देंगे अब तू तू अब तू थोड़ा सबस अब तू अब तू तू नियागे जले लाएगे अब सब्ची बीकुली बच जाएगे इस पेशल में थर्स्टीस को बनाती है जब हमारा प्याल लस्टन हम नहीं खाते हैं यह देखिए अब धबकन लगा देंगे और सिम पे 10 मित के लिए छोड़ देंगे यह देखिए रेस्पी हमारी ऐसे हो गई है पानी सारा ड्राय हो गए और बिल्कुल वेजिटेबुस हमारे करारे क्रंची बनके बढ़िया से जूसी बिल्कुल यह देखिए और यह हमारा आलो पर्मा रेसिपी इल्कुल भी डन लग रहा है इसको मुझे लग रहा है कि और पाई मिनिट्स मुझे इसको ओपन में पका लेना चाहिए तक ही थोड़ा और वड़िया बन जाए यह देखिए आलो हमारा बिल्कुली बख चुको है और आपको यह कैसे पता चले कि आप वेजिटेबुस आपके पके हैं जब आपके बिल्कुली यह जो हमें दो से तीन चमज पानी डालके सिम करके हम वेजिटेबुस को कवर करके आप दिखेगा वेजिटेबुस का पानी भी निकलेगा और आपके पानी जो पानी आपने अपने आट किया होगा ना उसके साब वेजिटेबुस पक जाएंगे और फिर आप इसको जो फाइब मिस बस चेयर करोगे ना यह ऐसे दिखेगे उसके पाद आप इसको थोड़ी क्रंची हो जाएं और बढ़िया हो जाएं सो गाइस दू लाइक सब्सक्राइब मैं चैनल तो हमारा अलू पर्मल की जो सुखा फ्राय है वो बन चुका है वेड़ी एंड फिनिश्ट यह देखिए दिखिए दिल्कुली पर्मल के ऊपर एक गोल्डन कोटिंग आ चुकी है अच्छे तरीके से कोट कर चुके हैं और इसको हम सर्फ करेंगे राइस एंड प्लेन दाल हो गया किसी भी तरीके के दाल के साथ यह देखिए यह एक साइड डिश की तरह बन जाता है अस्पेशली जो ओनिया जिजर गालिक ने खाते हैं उनके लिए तो यह बहुत बढ़ि आखिए गालिक चामन दो श्काबर खंच प्राइब जी बढ़िए यह यह टालिक भी टालिके बाल्या मैं जय टूर जाइस पीजर